Hello friends, welcome back to Dainik Portal. Friends, आप अगर बैंक एम्प्लॉय हैं, नेशनलाइज बैंक में काम करते हैं, भले ही रीजनल रूरल बैंक में काम करते हैं, तो ये वाला वीडियो आपके लिए आज बहुत इंपॉर्टेंट है। आज का टॉपिक है प्राइवेटाइजेशन ऑफ बैंक्स। सबसे पहले अपडेट ये है कि 29 जनवरी 2021 को ऑफिसर्स एसोसिएशन ने एक जॉइंट लेटर लिखा है फाइनेंस मिनिस्टर को, और जिसका सब्जेक्ट है opposition to privatization of PSU banks, यानी जो सरकारी बैंक हैं उसके निजीकरण का ये विरोध करते हैं। इस लेटर में क्या लिखा गया है वो सारी बातें मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले आपको मैं थोड़ा सा पीछे लेके चलता हूं कि ये लेटर लिखने की नौबत क्यों आई। अभी तक प्राइवेटाइजेशन ऑफ PSU bank से रिलेटेड क्या क्या इंपॉर्टेंट बातें हुई है। सबसे पहले मई 2020 में आत्मनिर्भर भारत पैकेज आया था। फ्रेंड्स, आपको पता है कोविड रिलीफ के लिए ये गवर्नमेंट ने पैकेज लॉन्च किया था। उसमें फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने सबसे पहले ये अनाउंस किया था कि गवर्नमेंट बहुत ही जल्द स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स और नॉन स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स की डेफिनेशंस को रिवाइज करेगी। कौन से सेक्टर्स स्ट्रेटेजिक हैं उसकी लिस्ट एक जारी की जाएगी, और किसी पर्टिकुलर स्ट्रेटेजिक सेक्टर में मैक्सिमम 4 ही पब्लिक सेक्टर कंपनीज रहेगी, मिनिमम 1 और मैक्सिमम 4 किसी भी एक स्ट्रेटेजिक सेक्टर पे। यानी कहने का मतलब साफ है कि सिर्फ स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स में गवर्नमेंट अपनी होल्डिंग रखेगी, अपनी शेयर होल्डिंग रखेगी, बाकी नॉन स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स के अंदर कोई भी गवर्नमेंट अपनी किसी भी तरह की हिस्सेदारी नहीं रखेगी। ये सबसे पहले मई 2020 के अंदर खुद फाइनेंस मिनिस्टर ने एक बात कही। उसके बाद अगस्त 2020 में जो डिपार्टमेंट है DIPAM, department of investment and public asset management, पहले ये डिपार्टमेंट ऑफ इन्वेस्टमेंट हुआ करता था और डिसइन्वेस्टमेंट था, अब ये department of investment and public asset management है जो कि फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंडर में काम करता है। इस डिपार्टमेंट ने कैबिनेट में एक प्रपोजल मूव किया जिसका सब्जेक्ट था redefining public sector participation in commercial sector enterprise. इस प्रपोजल में 18 अलग अलग सेक्टर्स को आइडेंटिफाई किया और उन्हें स्ट्रेटेजिक बनाने की बात कही गई। इन 18 स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स को ब्रॉडली 3 कैटेगरीज में डिफाइन किया गया, जिसमें एक माइनिंग एंड एक्सप्लोरेशन रखा गया, मैन्युफैक्चरिंग, प्रोसेसिंग एंड जनरेशन रखा गया और तीसरा सर्विसेज सेक्टर रखा गया। और इम्पॉर्टेंट बात बैंकर्स के लिए ये है कि जो बैंकिंग एंड इंश्योरेंस है, बैंकिंग एंड इंश्योरेंस को सर्विसेज सेक्टर के स्ट्रेटेजिक सेक्टर के अंदर रखा गया, यानी जो थर्ड कैटेगरी है सर्विसेज सेक्टर की, जो स्ट्रेटेजिक कैटेगरी है उसमें बैंकिंग एंड इंश्योरेंस को रखा गया। यानी बैंकिंग एक स्ट्रेटेजिक सेक्टर है, ये ऑलरेडी कंफर्म है। और हाल ही में जनवरी में ये न्यूज़ आई कि गवर्नमेंट ने ये जो PSU की जो प्राइवेटाइजेशन की पॉलिसी है उसे अप्रूवल कैबिनेट ने दे दिया है।
इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात थी वो ये कहा गया कि इसकी जो ऑफिशियल डिक्लेरेशन है वो आने वाले बजट को, जो यूनियन बजट आएगा 1 फरवरी को, उसमें किया जाएगा। और इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात वही रिपीट करी गई कि किसी भी स्ट्रेटेजिक सेक्टर में मैक्सिमम PSUs 1 से लेके 4 होगी और अगर इससे ज़्यादा है तो या तो उन्हें प्राइवेटाइज किया जाएगा, मर्ज किया जाएगा या फिर उसे उन सब को किसी एक होल्डिंग कंपनी के अंडर में रखा जाएगा। तो यानी गवर्नमेंट का पर्पस साफ है। अभी हाल ही में जो इकोनॉमिक सर्वे जो रिलीज़ किया गया उसके अंदर भी ये बात लिखी गई है, उसके अंदर भी साफ लिखा गया है कि सिर्फ स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स के अंदर पब्लिक सेक्टर पार्टिसिपेशन, गवर्नमेंट का पार्टिसिपेशन रहेगा, बाकी नॉन स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स के अंदर नहीं रहेगा, उन्हें प्राइवेटाइज किया जाएगा। आप अगर इकोनॉमिक सर्वे चाहें तो उसे रीड कर सकते हैं, आपको ये इन्फॉर्मेशन उसमें मिल जाएगी। और इवन इकोनॉमिक सर्वे रिलीज होने के नेक्स्ट डे जो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर हैं श्री कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम, इन्होंने एक इंटरव्यू में क्लियरली ये बात कही है, एक्सेप्ट करी है कि जो public sector banks हैं उनकी प्राइवेटाइजेशन करना गवर्नमेंट के लिए एक टॉप प्रायोरिटी का काम भी है। तो फ्रेंड्स, ये अभी तक क्लियर है कि गवर्नमेंट का इंटेंशन प्राइवेटाइजेशन को लेके काफ़ी क्लियर है। अब बात यह है कि एक पर्टिकुलर स्ट्रेटेजिक सेक्टर में, यानी बैंकिंग भी एक स्ट्रेटेजिक सेक्टर है, इसमें मैक्सिमम 1 से लेके 4 ही पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस रह सकती है, यानी पब्लिक सेक्टर कंपनीज रह सकती है। अभी फिलहाल टोटल 12 public sector banks हैं, जिसमें सबसे बड़ा bank State Bank of India है, जिसका ऑलरेडी एक बार एसोसिएट्स के साथ में मर्ज करके उसे और बड़ा बड़ा बना दिया गया है। इसके अलावा 5 वो बैंक है जिन्हें मर्जर के टाइम पे जो मर्जर का प्रोसेस हुआ था उसके अंदर कोई ना कोई बैंक मर्ज करके उसे और बड़ा बनाया गया था। ये वो 5 दूसरे public sector banks हैं। तो 1 + 5 6 बैंक तो ये हो गए जिनके अंदर ऑलरेडी कुछ बैंक्स मर्ज कर दिए गए हैं। इसके अलावा 6 बैंक ऐसे थे जिन्हें मर्जर प्रोसेस से बाहर रखा गया था। इसमें ये Bank of India, Bank of Maharashtra, Central Bank of India, Indian Overseas Bank, Punjab and Sind Bank और यूको बैंक, ये 6 बैंक ऐसे थे जिनको मर्जर प्रोसेस से भी बाहर रखा गया था। तो ये कुल मिला के 12 बैंक हैं। अब इसी बात को एसोसिएशंस ने भी अपने लेटर के अंदर बाकायदा लिखा है, क्योंकि गवर्नमेंट का लॉजिक साफ है कि मिनिमम 1 मैक्सिमम 4 PSU होंगे किसी एक स्ट्रेटेजिक सेक्टर में, और अगर इससे ज़्यादा है तो या तो प्राइवेटाइज होंगे या तो मर्ज होंगे या फिर किसी होल्डिंग कंपनी के अंडर में जाएंगे। यानी इस लॉजिक से जो 12 public sector banks हैं उसमें से 8 प्राइवेटाइज हो सकते हैं। यही बात एसोसिएशंस ने भी अपने लेटर में लिखी है। आप अगर लेटर का पॉइंट नंबर 2 देखेंगे तो उन्होंने क्लियरली यही लिखा है कि अभी public sector banks 12 हैं जो कि पूरे इंडिया का जो बैंकिंग असेट्स है उसका 60% होल्ड करते हैं। सारे बैंक डिपॉजिट्स का अगर बात करें तो 64% बैंक डिपॉजिट सरकारी बैंकों के पास है और 60% लोन्स एंड एडवांसेस भी हैं। अगर जो प्रपोज्ड प्राइवेटाइजेशन पॉलिसी लागू होती है तो कम से कम 8 public sector banks का प्राइवेटाइजेशन हो जाएगा, जिससे public sector banks की जो डोमिनेंस थी वो खत्म हो जाएगी। ये बात भी इस एसोसिएशन ने अपने लेटर में लिखी है।
और इसका असर सिर्फ नेशनलाइज्ड बैंक्स के ऊपर नहीं रहने वाला है फ्रेंड्स, जो रीजनल रूरल बैंक्स है उनकी रिलेटेड भी, उनके ऊपर भी इसका असर आने वाला है, क्योंकि उनमें भी 50% शेयर होल्डिंग गवर्नमेंट की है। अगर 31 दिसंबर 2020 की बात करें तो इंडिया में अभी 43 रीजनल रूरल बैंक्स है जो काम कर रहे हैं। रीजनल रूरल बैंक्स की भी ये न्यूज़ सुनने में आ रही है कि जैसे जो अभी जो मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी उसमें यही चीज़ लिखी गई थी कि या तो वो प्राइवेटाइज होंगे या मर्ज होंगे या फिर किसी एक होल्डिंग कंपनी में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। तो जो होल्डिंग कंपनी में ट्रांसफ़र करने वाली बात है वो रीजनल रूरल बैंक्स के लिए काफ़ी ज़्यादा अभी सुनने में आ रही है कि गवर्नमेंट एक होल्डिंग कंपनी बना के रीजनल रूरल बैंक्स को उसके अंडर में लेके आएगी और अपने जो भी सारे शेयर्स हैं, जो होल्डिंग है, वो उस होल्डिंग कंपनी को ट्रांसफ़र कर देगी। यानी असर दोनों को हो सकता है, नेशनलाइज बैंक्स के ऊपर भी इसका असर आने वाला है और रीजनल रूरल बैंक्स के ऊपर भी इसका असर हो सकता है। अब ये था इसका थोड़ा बैकग्राउंड। अब बात करते हैं उस लेटर की कि इस लेटर में एसोसिएशन ने क्या लिखा है। लेटर 29 जनवरी 2021 का है और फाइनेंस मिनिस्टर को लिखा गया है। लेटर का सब्जेक्ट जैसा मैं आपको बता चुका हूँ, जॉइंट लेटर है एसोसिएशंस का, जो ऑफिसर्स एसोसिएशन है उनका जॉइंट लेटर है। सबसे पहले इन्होंने इसी बात का रेफरेंस दिया है कि आत्मनिर्भर भारत पैकेज जो मई 2020 में अनाउंस हुआ था उसमें बैंकिंग को भी एक स्ट्रेटेजिक सेक्टर घोषित किया गया था और जो वित्त मंत्री है उनको ये कहा गया कि आजकल मीडिया में ऐसी काफ़ी रिपोर्ट्स आ रही है कि यूनियन कैबिनेट ने वो पॉलिसी, जो प्राइवेटाइजेशन की पॉलिसी, उसे भी अप्रूव कर दी है और आने वाले बजट में इसकी घोषणा हो सकती है। तो एक तरह से इन्होंने पहले ही प्रोएक्टिवनेस दिखा के मिनिस्ट्री को लेटर लिखा है कि अगर आप प्राइवेटाइजेशन जैसा कि सुनने में आ रहा है प्लान कर रहे हैं तो ये मत करिए, क्योंकि हमारी तरफ से इसको एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, हम इसका पुरजोर विरोध करते हैं। बात करते हैं आगे लेटर में क्या लिखा है। पॉइंट नंबर सेकंड में आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि पॉइंट नंबर 2 के लेटर में क्या लिखा गया है। 8 public sector banks को प्राइवेटाइज होने के वाली बात लिखी गई है। साथ ही पॉइंट नंबर 3 और पॉइंट नंबर 4 में मेनली ये लिखा गया है कि जो public sector banks है वो किस तरह से public sector banks बने। पहले नेशनलाइजेशन हुआ, नेशनलाइजेशन के बाद में कंट्री के अंदर बैंकिंग की ग्रोथ करने के लिए public sector banks ने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। इवन जो फाइनेंशियल क्राइसिस आया था 2008 2009 में, उससे उभरने में इंडियन इकोनॉमी को बैंकिंग सेक्टर ने बहुत मदद करी है। जनधन योजना हमने लागू करी है, मुद्रा स्कीम हमने लागू करी है, इवन कोविड के अंदर जो भी स्कीम्स थी वो बैंक्स ने लागू करी है। यानी अगर बैंकिंग की बात करें तो public sector banks हमेशा लीड करते आए हैं स्कीम इम्प्लीमेंटेशन में। गवर्नमेंट की जो भी स्कीम्स हुई है वो हमने इम्प्लीमेंट करी है। और हाल ही में आपको पता है कि कितने बड़ी बड़ी प्राइवेट एंटिटीज फॉल हुई है, जैसे येस बैंक है, कई Punjab and Maharashtra cooperative bank है, NBFCs है, ILFC और DHFL, काफ़ी प्राइवेट एंटिटीज ऑलरेडी बिगड़ चुकी है, वो गिर चुकी है, बैंकरप्ट हो चुकी है। तो आपको जब पता है कि प्राइवेट सेक्टर बैंक्स के अंदर इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है, वहीं ये फेल हो चुकी है, वहीं public sector banks ने शुरू से अभी तक एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को पे जोर दिया है और जो डिपॉजिटर्स हैं उसके पैसे का ध्यान रखा है। तो आपका जो पर्पस है वो ये होना चाहिए कि public sector banks को और मजबूत किया जाए, ना कि इनको प्राइवेटाइज किया जाए। और लास्ट में सबसे इम्पॉर्टेंट बात इन्होंने लिखी है कि अगर आपका ये जो प्रपोजल है, जैसा सुनने में आ रहा है प्राइवेटाइजेशन का, ये जो प्रपोजल है ये बिल्कुल रेट्रोग्रेड है, यानी एक तरह से पीछे धकेलने वाला है, मूविंग बैकवर्ड वाला लॉजिक वाला है, और ये नेशनल इंटरेस्ट में, राष्ट्र हित में नहीं है। अगर किसी भी तरह का प्राइवेटाइजेशन से रिलेटेड कोई स्टेप लिया गया या फिर गवर्नमेंट की शेयर होल्डिंग को थोड़ा भी डाइल्यूट किया गया, यानी डिसइन्वेस्ट किया गया, बैंक्स के अंदर जो सरकारी शेयर होल्डिंग है उसे अगर थोड़ा कम भी किया गया या फिर और अब आगे मर्जर और अमलगमेशन किया गया, तो आपको इसका हम पुरजोर विरोध करेंगे। इस चीज़ को इन्होंने लिखा है और साथ ही रिक्वेस्ट करी है कि आप public sector banks को फाइनेंशियली और स्ट्रॉन्ग बनाइए ताकि नेशनल इंटरेस्ट के अंदर ये अच्छा और बेहतर काम कर सके, ना कि इनका प्राइवेटाइजेशन कर रहे। तो फ्रेंड्स, इस तरह के लेटर्स मैं आपको पहले बता दूं, मर्जर के टाइम पे भी एसोसिएशंस ने ऐसे लेटर लिखे थे, विरोध किया था कि आप बैंक्स का मर्जर मत करिए, लेकिन उसके बावजूद भी बैंक के मर्जर हुए और एक के बाद एक काफ़ी बैंक्स के मर्जर हुए। जो बैंक्स पहले 2021 थे वो घटकर 12 रह गए। तब एसोसिएशंस ने लेटर लिखे थे, लेकिन उसका कोई भी असर गवर्नमेंट के ऊपर नहीं हुआ। तो फ्रेंड्स, सबसे इंपॉर्टेंट डेट है 1 फरवरी 2021, यानी जो आने वाला यूनियन बजट जिस दिन पेश होगा पार्लियामेंट में, वो दिन बहुत इंपॉर्टेंट है, बैंकर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस चीज़ से रिलेटेड, PSU privatisation से रिलेटेड कोई ना कोई पॉलिसी की घोषणा बजट में हो सकती है। तभी एसोसिएशंस ने, ऑफिसर्स एसोसिएशन ने प्रोएक्टिवली एक लेटर लिखा है ऑनरेबल फाइनेंस मिनिस्टर को। तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you friends for watching this video.